नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का Defence Officers Academy के यूट्यूब चैनल पे। अभी 28 तारीख को sainik school का एग्ज़ाम हुआ है और बच्चों का एग्ज़ाम ठीक गया है। काफ़ी मैसेजेस हमारे पास आ रहे हैं कि सर बच्चों का एग्ज़ाम तो सही हो गया है, अब कब तक रिज़ल्ट आएगा या आगे क्या कार्रवाई हम हम लोगों को करनी है। तो आज का वीडियो इसी के ऊपर बेस्ड है। सबसे पहले तो पेरेंट्स जो जानना चाहते हैं कि रिज़ल्ट कब आएगा या स्टूडेंट्स जो जानना चाहते हैं, तो मैं आपको देखिए लास्ट टाइम के आंकड़ों के हिसाब से मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो पिछले बार का एग्ज़ाम हुआ था वो हुआ था फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी में, एट्थ ऑफ जनवरी में हुआ था, और जो रिज़ल्ट आया था वो आया था फरवरी के लास्ट वीक में। ओके, तो आप लगभग दो महीने का समय मान के चलिए कि दो महीने के समय में लगभग वो रिज़ल्ट आपको देखने को मिला था। इस बार जो एग्ज़ाम हुआ है वो लास्ट वीक ऑफ जनवरी में हुआ है, तो मेरे हिसाब से आपका जो रिज़ल्ट आना चाहिए वो फर्स्ट या सेकेंड वीक ऑफ मार्च तक आएगा। ओके, तो आप मार्च में अपना रिज़ल्ट एक्सपेक्ट करें। ओके, फर्स्ट या सेकेंड वीक ऑफ मार्च तक आपका रिजल्ट आएगा। ओके, रिजल्ट के बाद ई काउंसलिंग की प्रोसेस शुरू हो जाएगी। अपने अलग अलग स्कूल्स की अपनी अलग अलग रिक्वायरमेंट्स है, आपने अलग अलग प्रेफरेंसेस दिए हैं, उसके अकॉर्डिंगली आपकी काउंसलिंग होगी। डेफिनेटली आपका इन्वॉल्वमेंट रहेगा, आप डिटेल्स डालेंगे सारी चीज़ें, आपका ऑनलाइन पार्टिसिपेशन रहेगा ई काउंसलिंग में। और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि ई काउंसलिंग में जब एक बार आपका डेटा चले जाता है तो आपका किसी भी sainik school में जो सिलेक्शन है उसका रिजल्ट काफ़ी लंबे समय के बाद भी देखने को मिलता है, क्योंकि sainik स्कूल्स में अगर कोई सीट्स अगर नहीं भरी हो तो उसके अनुसार sainik school आपसे संपर्क भी करता है। पिछले बार की अगर मैं आपको एक बात बताऊं तो हमारा एक स्टूडेंट है जिसका जिसको कॉल आई थी sainik school कुंजपुरा से in the month of September. सितंबर में कॉल आई थी। आप ये लगा लीजिए कि जनवरी में पेपर हुआ है, सितंबर में कॉल आई है, और सितंबर में कॉल आने के बाद वो गए, उनकी जो भी कार्रवाई हुई मेडिकल एंड एवरीथिंग, और उसके बाद बच्चे का sainik school कुंजपुरा में सिलेक्शन हुआ है। ओके, तो काउंसलिंग की प्रोसेस है, हाँ, लेकिन काउंसलिंग का पार्ट आप लोग बनेंगे। काउंसलिंग के ऊपर, ई काउंसलिंग के ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो मैं ज़रूर लाऊंगा, लेकिन आज का वीडियो सिर्फ उन पेरेंट्स के लिए था जो जानना चाह रहे हैं रिजल्ट कब तक आएगा। तो मार्च की फर्स्ट या सेकेंड वीक तक आप अपना रिजल्ट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो I hope कि आपको अपने सवालों का जवाब हमसे ज़रूर मिला होगा। इसी तरीके की इन्फॉर्मेशनल वीडियो के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। That's all for today, bye bye, see you soon, all the best.